डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बेहतर होंगे। बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल Maths with Pradeep में। आजकल हम लोग NCERT कर रहे हैं, NCERT 7th class, जिसमें हम लोग अब चैप्टर 10 में जाने वाले हैं। चैप्टर 10 है प्रायोगिक ज्यामिति। प्रायोगिक एक्सपेरिमेंटल है ये, प्रायोगिक ज्यामिति। इसका क्या मतलब होता है? दरअसल ज्यामिति के साथ क्या है कि जो इसके साथ जो design बनाई जाती है, तो design कैसे बनाई जाती है, उसके बनाने का तरीका क्या होगा, उस ज्योमेट्री बॉक्स की सहायता से। यानी आगे चलेंगे जब आप आगे नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में, तो वहाँ आपको रचना करके मिलेगा, कंस्ट्रक्शन। तो वो कंस्ट्रक्शन की प्रक्रिया क्या होती है, उन सब चीज़ों के बारे में बताया जाएगा। तो चैप्टर मेरे सामने है Exercise 10.1, और देखते हैं कि एक एक design कैसे बनती है, कैसे बनाया जा सकता है। और ये प्रयोग है, बहुत अच्छा प्रयोग होता है, जिससे क्या होता है कि एक विद्यार्थी के अंदर कुछ करने की, कुछ बनाने की, कुछ नया करने की आदत बनती है, है ना। तो पहला क्वेश्चन आपका है Exercise 10.1 है। पहला क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ, आपके सामने आ गया होगा। एक रेखा मान लीजिए ए बी खींचिए, इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए। केवल पैमाना यानी रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए सी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा खींचिए। दरअसल पहला क्वेश्चन में ये कहना चाहते हैं कि जैसे कोई एक रेखा हमने खींचा, ए बी नाम है इसका, और इसके बाहर कोई बिंदु हमने सी ले लिया। अब कहते हैं कि सी बिंदु से होकर एक ऐसी रेखा बनाइए जो ए बी के समांतर हो जाए। ये कैसे हो सकता है? आपके पास क्या है, केवल एक प्रकार है यानी वो कैंपस, और एक स्केल है और कुछ नहीं है। आप देख रहे हैं ये बिंदु है, एक रेखा ए बी है। हम चाहते हैं कि एक ऐसी रेखा खींचे जो बिंदु सी से होकर जाए, और लेकिन ए बी के पैरेलल होना चाहिए, समांतर होना चाहिए। इसको करने के लिए आप क्या करेंगे कि यहाँ से एक कहीं से भी मिलाती हुई बस थोड़ा सा एक्यूट एंगल बनाए, एक्यूट एंगल बनाते हुए एक रेखा खींचिए। एक्यूट मतलब न्यून कोण, 90 डिग्री भी कर सकते, कैसे भी एक रेखा खींच दीजिए इसके ऊपर। अब आपने खींचा रेखा, अब प्रकार उठाइए आप प्रकार से यहाँ से लेके कोई भी रेडियस लेकर के यहाँ पर एक ऐसे आर्क बनाइए, ऐसे।
बना दिया। अब क्या करना है कि यहाँ भी करके उसी तरह का आर्क बना दीजिए, ऐसे इस साइड में। जैसे आपने यहाँ से आर्क बनाया है वही सेम रेडियस लेकर के यहाँ पर रख करके एक आर्क बना दीजिए। अब क्या करना है, दूसरा काम, यहाँ से लेके इसको नापना है, मतलब यहाँ पर उसकी नीडल रखेंगे और यहाँ पर पेंसिल, तो ये नाप जाएगा कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या है। अब वो जब दूरी आपकी नप जाए तो यहाँ पर रखिए नीडल को और ऐसे ही यहाँ पर काट दीजिए। अब क्या हुआ, एक बिंदु तो आपके पास ये था ही, एक बिंदु ये भी हो गया। अब इन्हीं दोनों बिंदुओं से होकर जो रेखा आप खींच देंगे, देखो ये रेखा खींच जाएगी और ये रेखा जो होगी वह इस रेखा के पैरेलल होगी। यानी किसी बाहरी दिए हुए बिंदु से उस किसी भी रेखा के समांतर <clears throat> रेखा खींची जा सकती है जो एग्जैक्टली सेम होगी। क्या प्रक्रिया आपको समझ में आई? फिर से आप देख सकते हैं, एक बार जल्दी से बता दें। रेखा खींचा, कोई बिंदु लिया, वहाँ से कोई ऐसी लाइन मिलाया, यहाँ नीडल रखा, पेंसिल से यहाँ पर एक निशान बनाया प्रकार की सहायता से, और फिर यहाँ नीडल रखेंगे और पेंसिल से इस प्रकार का एक निशान बनाएंगे, फिर यहाँ नीडल रख करके पेंसिल से इसको काटेंगे, यानी ये दूरी नाप लेंगे और वही दूरी यहाँ नीडल रख करके ऐसे काट देंगे और ये दोनों बिंदु हमको मिल गए और यहीं से एक रेखा खींच देंगे। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा और आप खुद खींच कर देखिएगा ज़रूर, है ना। आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। पहला हो गया, सोचो ऐसे ही छोटे सवाल है। अगला प्रश्न दूसरा है, एक रेखा यल खींचिए और यल पर स्थित किसी बिंदु पर यल पर लंब खींचिए। देखो दूसरा क्वेश्चन है, कोई रेखा खींचिए यल और उस पर स्थित किसी बिंदु पर लंब खींचिए। लंब कैसे खींच सकते हैं? लंब खींचने का तरीका देखिए, आपके पास प्रकार है, तो यहाँ पे नीडल रखिए और वो जो पेंसिल है कोई भी रेडियस लेकर के एक अर्धचंद्र बनाइए, ऐसे हाफ सर्किल। हाफ सर्किल लगाएंगे तो यहाँ पे और यहाँ पे दो बिंदु आपको मिल जाएगा। अब यहाँ से एक थोड़ा सा आर्क बड़ा करिए और ऐसे एक निशान बनाइए, ऐसे, और यहाँ पे फिर नीडल रख करके उसी सेम रेडियस पर यहाँ एक निशान लगाइए। अब हुआ क्या कि एक बिंदु आपको और मिल चुका है, और एक बिंदु ये था। अब इन्हीं दोनों बिंदुओं से मिलकर स्केल की सहायता से एक लाइन खींच दीजिए, ये आपका परपेंडिकुलर हो गया, एग्जैक्टली नब्बे डिग्री, <clears throat> एग्जैक्टली नब्बे डिग्री आपका बन गया। उसके बाद देखिए क्या कहा, इस लंब रेखा पर एक बिंदु x लीजिए। इस लंब रेखा पर कोई बिंदु हमने ले लिया, उसका नाम है x, ठीक है, जो यल से चार सेंटीमीटर की दूरी पर है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी फोर सेंटीमीटर है। इसको हम कहाँ लिख दें, ऐसे फोर सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक की दूरी है।
अब उसके बाद एक्स से होकर एल के समांतर एक रेखा एम खींचिए। अब एक्स से होकर एक समांतर रेखा खींचनी है ऐसे, ठीक है। बस अब कुछ करना नहीं आपको, तुरंत दूसरा मिलने जा रहा है। आप फिर आइए इसी रेडियस पर, यहाँ से लेकर जो रेडियस आपने ये खींचा था वही रेडियस यहाँ पर रखिए और यहाँ पर रख करके एक रेखा खींचिए ऐसे। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? <clears throat> यहाँ से ऐसे खींच रहे हैं जिस रेडियस से, उसी रेडियस को लेकर के इस बिंदु पर जो आपने चार सेंटीमीटर दूरी पर ले रखा है एक रेखा ऐसे खींचिए। अब इसको नापिए, यहाँ से निडल रखिए और इसको नापिए, यहाँ तक कितना डिस्टेंस है, और वह डिस्टेंस आपको यहाँ निडल रख करके काट देना। और जैसे काटेंगे तो एक बिंदु आपको यहाँ और मिल जाएगा। अब यहाँ से एक रेखा खींच सकते हैं जो इसके समांतर होगी, ऐसे चली जाएगी। तो ये दोनों रेखाएं समांतर होगी और इनके बीच में चार सेंटीमीटर का गैप भी होगा। जांच करने के लिए चाहे यहाँ नाप लो, चाहे यहाँ नाप लो, चाहे इस रेखा को चाहे जितनी बड़ी बना लो, चाहे जहाँ नापोगे फोर सेंटीमीटर आ जाएगा। तो बहुत अच्छा सवाल है, एक तरह का प्रयोग है, बच्चों को यह ज़रूर करना चाहिए। इससे करने से क्या होगा कि वो कैंपस पकड़ने का, रूलर पकड़ने का जो तरीका है वो क्लियर होगा, और एक बार गलती होगी, दो बार होगी, फिर धीरे धीरे सही बनने लगेगा। तीसरा और आखिरी क्वेश्चन है, बस देखो इस चैप्टर के अंदर सिर्फ तीन प्रश्न दिए गए हैं बस। तीसरा क्वेश्चन लेता हूँ। मान लीजिए यल एक रेखा है और पी एक बिंदु है जो यल पर स्थित नहीं है। उसी तरह से तीसरा क्वेश्चन है, मान लीजिए यल कोई रेखा है और एक बिंदु पी है जो इस रेखा पर नहीं है, ठीक है। पी से होकर यल के समांतर एक रेखा एम खींचिए। अब हम लोग खींचना जान चुके हैं, आराम से इसको मिलाइए और यहाँ पर कोई आर्क लेकर ऐसे मिलाइए और वही आर्क लेकर इस नीडल रख करके ऐसे मिलाइए, इसको नापिए और उसको यहाँ से रखकर इसको नापिए, एक रेखा आपके पास तुरंत बन गई समांतर। तो जैसे जैसे कहा जा रहा है मैं करता जा रहा हूँ, ठीक है। रेखा एम खींचिए। अब P को L के किसी बिंदु Q से जोड़िए। P को L के किसी बिंदु, यहाँ मान लो कोई बिंदु Q लेते हैं, इसको यहाँ से जोड़ दीजिए, जोड़ दिया। M पर कोई अन्य बिंदु R चुनिए, ये M है, इस पर कोई बिंदु R लीजिए, ले लिया। अब R से होकर PQ के समांतर रेखा खींचिए। वाओ, ये जो PQ रेखा बनी है R से लेकर एक समांतर रेखा खींचनी है ऐसे, तो ये कैसे हो पाएगा? बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। देखो PQ समांतर रेखा खींचिए, मान लीजिए यह रेखा L से बिंदु S पर मिलती है, समांतर रेखाओं के इन युग्मों को क्या कोई नई आकृति बनती है? हाँ बिल्कुल बनती है। आइए देखते हैं। देखिए यहाँ से हमको बनाना है रेखा, तो हम कहीं से बना सकते हैं, चाहे आप ये इधर से लीजिए चाहे यहाँ से लीजिए। देखो हम यहाँ से लेते हैं, हम क्या करते हैं कोई रेडियस लेते हैं और यहाँ पर एक निशान बनाते हैं, बना दिया। ऐसे यहाँ पर लेकर के यहाँ भी उसी तरह से आर्क खींच देंगे। देखो करस्पॉन्डिंग एंगल बनने जा रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको मेजर करेंगे, नाप लेंगे। यहाँ नीडल रखेंगे, यहाँ पेंसिल रखेंगे, तो इस दूरी को नाप लेंगे। तो ऐसे यहाँ पर नीडल रखकर इस दूरी को हम नाप लेंगे यहाँ पर। अब ये दोनों बिंदु हमारे पास मिल गए। इन दोनों बिंदुओं से होकर के एक रेखा हम ऐसे खींच सकते हैं, जो यहाँ पर किससे मिल रहा है, यस से मिल रहा है। क्या नाम है, यस पर मिलता है। देखो अब देखो पी क्यू आर एस, देखो एक बिंदु बना, एक क्या बन गया, कौन सी डिजाइन है ये, जानते हो आप इसका नाम? समांतर चतुर्भुज नाम है इसका, समांतर चतुर्भुज। क्यों ऐसा नाम पड़ा? अंग्रेजी में कहते हैं इसको पैरेललोग्राम। क्यों पड़ा? क्योंकि ये रेखा ऑलरेडी पैरेलल थी और ये रेखा अभी आपने पैरेलल बना दिया, तो ये दोनों, दोनों तरफ ये भी पैरेलल हो गए और दो पेयर, जब कभी किसी चतुर्भुज के दो पेयर पैरेलल हो जाए, यानी अपोजिट लाइन पैरेलल हो जाए, तब हम उसको समांतर चतुर्भुज कहते हैं। तो कितना ज़बरदस्त ये सवाल था, बहुत मज़ेदार था, ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज में।